आप सभी का स्वागत है success KEY98 में। और आप सभी को पता है ssc cgl का फर्स्ट डे का एग्जाम था आज। तो जितने भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए हैं, जितना क्वेश्चन मुझे स्टूडेंट ने सेंड किया है वो सारे क्वेश्चन आप सभी देख लेना। सारे क्वेश्चन Gk और जीएस के एग्जाम में पूछे गए, फर्स्ट शिफ्ट के हैं, ठीक है। और एक बात आप सभी को मैं बता दूं, शाम को मैथ और रीजनिंग का भी पूरा पेपर जो है वो आप सभी को सॉल्व करवाने वाला हूं। तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट आप सभी को मिलता रहे। और इसका पूरा पीडीएफ ना आपको टेलीग्राम के ऊपर शेयर कर दिया जाएगा, तो टेलीग्राम से आप सभी आ, वहां पर जो है वो ज्वाइन कर लीजिएगा। उसका लिंक जो है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा टेलीग्राम का। देखते हैं आज के क्वेश्चन को। आज का जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया हुआ था वो पहला क्वेश्चन ये था। पहला क्वेश्चन हमारे सामने है, ब्रिक्स समिट 2020 का आयोजन कहां पर हुआ था? तो वो हुआ था आपका ब्राजील में। करवाया हुआ क्वेश्चन है रात को साढ़े ग्यारह बजे वाले क्लास में। पहले मैं आपको करंट, करंट अफेयर क्वेश्चन दिखा रहा हूं जो आपकी एग्जाम में फर्स्ट शिफ्ट में आज पूछा गया है और सारे क्वेश्चन जेन्युइन हैं। विश्व मलेरिया दिवस कब मनाते हैं? 25 अप्रैल को। ये तो छोड़ दो, कितना बार करवाए हैं इसकी बात तो छोड़ दो। कल रात को मैंने आपको बताया वर्ल्ड मलेरिया डे के बारे में, ट्यूबरक्लोसिस कब मनाते हैं, वर्ल्ड कैंसर डे कब मनाते हैं, साढ़े ग्यारह बजे। मैंने बोला था ना मैं रिव्यू दिखाऊंगा आपको आज के दिन में। अगर देखो बहुत मेहनत की है करंट अफेयर क्लास के लिए। अगला क्वेश्चन है, पंजाब के मुख्यमंत्री कौन है? आप बताओ। Captain Amarinder Singh. Global health security index में भारत का रैंक क्या है? वैश्विक स्वास्थ्य सुरक्षा सूचांक में सूचांक में इंडिया का रैंक क्या है? तो वो है आपका संतावन। अगला प्रश्न हमारे सामने, उस खिलाड़ी का नाम बताना है जिसने दोहरा शतक लगाया है लगातार चार टेस्ट मैच में। तो आप क्या बोलेंगे? आप बोलेंगे इंडियन टीम के कैप्टन। श्रीलंका के राष्ट्रपति, हद हो गया है क्वेश्चन का, गोटाबाया राजापक्से, प्रधानमंत्री महिंदा, गला फट गया है चिल्लाते चिल्लाते रात को साढ़े ग्यारह बजे। सीएम ऑफ छत्तीसगढ़। आप बोलेंगे भैया आप तो वो क्वेश्चन दिखा रहे हैं जो आप रात को साढ़े ग्यारह बजे करवा रहे हैं। बिल्कुल नहीं, आप जाकर कहीं पर भी बहुत सारे चैनल हैं, बहुत सारा रिव्यू मिला है बहुत जगह, आप जाकर देख सकते हैं। हर एक क्वेश्चन जेन्युइन है जो आपके आज के एग्जाम में आया हुआ है। मुख्यमंत्री कौन है छत्तीसगढ़ के? तो भूपेश बघेल। अगला क्वेश्चन है कि अभी हाल फिलहाल में किताब लिखा गया एन एरा ऑफ डार्कनेस किसके द्वारा लिखा गया? तो शशि थरूर जी के द्वारा।
अगला क्वेश्चन है, भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन है? कितने बार मैंने बोला होगा इनका नाम, शरद अरविंद बोबडे। शरद अरविंद बोबडे जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है। रिजर्व रिपो रेट कुछ दिन पहले मैंने करेक्शन करवाया था, बताया था करंट वाला याद कर लो, 4.90%। करतारपुर कॉरिडोर का उद्घाटन किसने किया था? ये एग्जाम का क्वेश्चन है आज का। क्या होगा? मोदी जी ने। ओडिशा डे कब मनाते हैं? 1 अप्रैल को मनाया जाता है। लॉटरी के ऊपर जीएसटी कितना है? 28%, जो 1 मार्च 2020 से लागू हो जाएगा। अब आता है आपका नॉर्मल क्वेश्चन Gk वाला। करंट अफेयर कितने क्वेश्चन मुझे अभी तक मिले हैं। जहां गंगा नदी और यमुना नदी मिलती है वो उस जगह को क्या बोलते हैं? तो सभी को पता है, कॉमन क्वेश्चन है प्रयाग। रामचरितमानस किसके द्वारा लिखा गया है? शाम को 4 बजे वाले Gk वाले जो पीडीएफ दिए थे 1500 क्वेश्चन का, उसमें क्वेश्चन मिल जाएगा आपको। क्या होगा? तुलसीदास। अ सॉरो बियॉन्ड ड्रीम्स ये पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया? पीटर हैंडके, जिनको अभी साहित्य में नोबेल पुरस्कार मिला है, वही पीटर हैंडके के द्वारा ये किताब लिखा गया है। कैलाश टेम्पल एलोरा में किसने बनाया? कृष्णा वन। Gk वाले 1500 क्वेश्चन वाले पीडीएफ में ये क्वेश्चन भी मिल जाएगा, ये क्वेश्चन भी मिल जाएगा। रॉलेट एक्ट कब पास किया गया था? 21 मार्च 1919 को शाम को 4 बजे वाले क्लास में करवाया हुआ क्वेश्चन आ रहा है। कितने कैनाइन टीथ होते हैं? तो सभी को पता है 4 होता है। ये क्वेश्चन मैंने नहीं करवाया है। गोमछा जो संस्कृति है वो किस राज्य से संबंधित है? तो वो होगा आपका आंसर आसाम। ये क्वेश्चन भी करवाया हुआ है। थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी किसके द्वारा आविष्कार किया गया था? आपकी एग्जाम में पूछा गया था कब किया गया था, तो वो 1905 में, लेकिन किसके द्वारा किया गया था? तो अल्बर्ट आइंस्टाइन के द्वारा। लॉ ऑफ ऑक्टेव्स ये किसके द्वारा आविष्कार किया गया था? तो न्यूलैंड्स के द्वारा। ठीक है, अगला अकबरनामा, जाकर 4 बजे वाला Gk का पीडीएफ एक बार देख लेना, क्वेश्चन है कि नहीं है। अकबरनामा किसके द्वारा लिखा गया था? अबुल फजल इब्न मुबारक के द्वारा। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, भारत में पहले पुलित्जर पुरस्कार जीतने वाले व्यक्ति का नाम है क्या? तो उनका नाम है गोविंद बिहारी लाल। ठीक है, पीन घाटी राष्ट्रीय उद्यान ये कहां पर स्थित है? Pin valley national park Himachal Pradesh में। Rajiv Gandhi national port airport कहां पर है? राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये कहां पर स्थित है? तो आप बोलेंगे भैया सभी को पता है ये हैदराबाद में है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, बाबर का कब्र ये जो है वो कहां पर स्थित है? टॉम्ब ऑफ बाबर बोलते हैं, ये कहां पर स्थित है? तो आप बोलेंगे काबुल भैया, अफगानिस्तान में। ठीक है, अगला देखो फ्रांस का करेंसी आया है, ऐसा ही कोई होगा जो छोड़कर आया होगा। क्या होगा? हजार बार बताएं, इमानुअल मैक्रोन, सीएफपी फ्रांक और पेरिस। फ्रांस के बारे में जब जब जिक्र हुआ है मैंने ये तीन चीज जरूर बताया आपको। यहां पर मुद्रा क्या इस्तेमाल होता है? सीएफपी फ्रैंक और यूरो भी इस्तेमाल होता है, लेकिन मेन मुद्रा क्या है यहां का? सीएफपी फ्रैंक। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, नमी के अनुपात किससे मापा जाता है? Which instrument is used to measure humidity? तो भैया किशन सर के द्वारा जितना भी मेजरमेंट का दो क्लास करवाया गया था उसके अंदर से ये क्वेश्चन है आपका हाइग्रोमीटर। मोसेस किस संघ से संबंधित है? तो संघ Bryophyta. Mosses belong to which phylum? तो phylum Bryophyta. Thomas British empire जो सम्राट था वो किसके शासनकाल में भारत आया था? तो empire Jahangir. Thomas British empire came into region of which Mughal empire? और आंसर होगा एम्पायर जहांगीर। साहित्य अकादमी पुरस्कार 2019 किसे मिला है? शशि थरूर जी को मिला है। आ, संस्थापक गुप्ता राजवंश के शाम को चार बजे वाले क्लास के पीडीएफ में आपको मिल जाएगा पंद्रह साल क्वेश्चन में। Founder of Gupta dynasty Chandragupta आपका वन, क्या होगा? चंद्रगुप्ता वन। तो ये जितने क्वेश्चन मुझे मिले आप सभी को आज के फर्स्ट शिफ्ट में वो मैंने करवा दिया। सारे क्वेश्चन मैं दोबारा कराऊंगा जितना अपडेट मेरे पास आता रहेगा, और साथ साथ रीजनिंग और मैथ का भी पूरा सॉल्यूशन मैं आपको कराऊंगा। सो जो भी चैनल पर अपडेट है, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा लीजिएगा ताकि आप सभी के पास हर एक इंफॉर्मेशन मिलता रहे। और एक बात मैं बोलूंगा ना, इसका सारा पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा। टेलीग्राम का जो लिंक है आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां पर आप टेलीग्राम से जुड़कर एक लिंक दिया जाएगा, वहां से आप इसका पूरा का पूरा पीडीएफ जो है आप सभी डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो चैनल के साथ बने रहिएगा। जैसे जैसे आप सभी के पास इंफॉर्मेशन आएगा, कुछ जो जो क्वेश्चन मिलेगा मैं आप सभी को रिव्यू देता हुआ चला जाऊंगा सीजीएल का पूरा। और जिनका भी एग्जाम है टेन प्लस टू का खास कर कर, और एनटीपी रेलवे वाले, वो तो कम से कम देखना ही, क्योंकि GK जीएस रीजनिंग मैथ पे ज्यादा डिफरेंस नहीं है सिलेबस में। अगर यही होता बैंकिंग का एग्जाम तो मैं बोलता अंतर है, लेकिन ये बैंकिंग का एग्जाम नहीं है, इसीलिए मैं नहीं बोलूंगा कि अंतर है। तो आपको ये देखना पड़ेगा सारे जितने भी क्वेश्चन आज के एग्जाम में पूछे जा रहे हैं एग्जामिनर के द्वारा। ठीक है ना, चलो।